आपका एकब़ से बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभारे दोस्तों आफ जो प्यार और सपोर्ट आपकी अपने च Zahl को प्रदान कर रहे हैं आपका दिल से बहुत धिन्यवाद अभी वरत्मान में अगर आप कोई तकलीफ या परेशानी से गुजर रहे हैं तो स्क्रिल के उपर हमारे नंबर चली रहे हैं, अब वाटसप पर अपॉंडमेंट ले कर हमसे बात कर सकते हैं, उसका फीस चुल के लाग होई दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, कि सब्ता में एक दिन इस पोधे को, इस पेड़ को आप चल दे दिजे, फिर देखे कमार, ये इसलिए बनाना बहुत ज़्यादा महत्मूर हो गया है, कि कहीं सारी परेशानियों के लिए हम कहीं सारे प्रहतने करते हैं, ये उपाई करते हैं, वो उपाई करते हैं, जिन जातको का बिजनिस नहीं चल रहा है, जिन जातको को शादी नहीं हो रही है या शादी में तनाव हो रहा है, पारीवारी गरह कलेश होता है, प्राम नहीं बनते हैं, रुकेवे पैसे नहीं आते हैं, मतलब कुल मिलाकर जितनी सारी परेशानियां हैं, वो परेशानियां हमें एक के गहरते जाती हैं, और हम इन परेशानियों के हल के लिए बहुत हद तक बहुत परिशान होते हैं, उनके कुछ हल हो जाए, कुछ उपाय हो जाए, जिससे कि हम इससे बाहर निकल जाए, बहुत प्रयास करते हैं, पर ये नहीं हो पाते हैं, लेकिन आज सिर्फ आपको साथ दिनों में एक पोधे को, एक पेड़ को जल देना है, और उसके साथ कुछ उपाय करना है, जिससे कि आप इस तरह की कोई भी परिशानी अगर जीवन में कभी भी आए, तो उससे बाहर आने का एक सकारात्मक आपको तरीका मिल सकता है, तो इस पूरे वीडियो को आप पूरा और अंतितक देखें, मेरी बातों को बहुत बारिकी से समझें, ताकि शिवाय, जैशु, शंबो, हर-हर, महादेव, और अगर अपनी कुंड़ी के अनलसिस हमसे करवाना चाहते हैं, तो इसके लिए पर नमबर ही चली रहे हैं, अब वोट्सप पर अपॉंट्मेंट लेकर हमसे बात कर सेते हैं, तो हम सीधे मुद्धे पर आते हैं, सबसे पहले लगा है, सबसे पहली चीज़, अब दूसरी जो बात है, करना कौन से पेड़ को आपको जल चड़ाना है, आपके घर के आसपास कोई भी पीपल का पेड़ हो, उसको शनिवार के दिन जरूर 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 आपको जल चड़ाना है, लेकिन कुछ साउधानी अभी रखना है देखे दोस्तों याद रहे कि शनिवार के दिन जल चड़ाएं बारा बजे बाद कहीं सारे जाता कि यह नहीं कर पाएंगे तो ठीक है कोशिच करें अगर बारा बजे हो पाए तो ठीक है दो फेरक है अगर नहीं हो पाता तो कोई दिक्रित की बात नहीं है आप दिन में भी च में कि अब सनिवार के दिन अगर हो सके तो पीपल के पेड़ के लिए हन्मान चालीसा का पार्ट जरू करें ये भी बहुत जादा सा कारत्मक है और ये जो उपाय है ये घर में रुके वे काम साधी ना हो पना दाम पत्य जो सारी तकलिफ है न उन तकलिफों का हल इन उपायों से हो सकता है तो अगर अच्छा लगा तो लाइक करना वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में उमनमश्यवाई लिखें उमनमश्यवाई